हेलो स्टूडेंट, आप सभी का इस सेशन में मैं स्वागत करता हूं। जैसा कि आप देख रहे हैं कि आज आपके सामने हम एक नई सीरीज़ की शुरुआत करने जा रहे हैं जो विश्व के प्रादेशिक भूगोल पर मानचित्र आधारित कार्य होगा। तो जैसे कि पिछला सेशन जो हमने लिया था जिसमें आपको हमने ओजोन विघटन के बारे में बताया था, जिसका पी वाई क्यू एस हम लोगों ने किया था, तो उसमें हमने आपको बताया था कि हम मानचित्र पर आगे बढ़ेंगे। तो अब जो कुछ व्यवहारिक चीज़ें हैं तैयारी से संबंधित, उसको आप जान लीजिए। अभी दो सीरीज जो है आपका कंटिन्यू चलता रहेगा। एक जो आपका पी वाई क्यू एस का सीरीज है वो चलता रहेगा, और एक धीरे-धीरे हम लोग प्रादेशिक मैपिंग यानी जो world mapping का पोर्शन है जो अभी हर एक एग्जाम में महत्वपूर्ण होता जा रहा है, तो उन सारे सेगमेंट को हम लोग कवर करेंगे। तो मैपिंग सेगमेंट को हम लोग दो भागों में बांट लेंगे। एक मैपिंग सेगमेंट में हम लोग वर्ल्ड geography या प्रादेशिक भूगोल से संबंधित मैपिंग करेंगे, जिसमें हम सभी महाद्वीपों का अध्ययन करेंगे मानचित्र के थ्रू। महाद्वीपीय भूगोलों का एक तरीके से हम मानचित्र के थ्रू अध्ययन करेंगे। और दूसरा, हम इंडियन geography का भी मानचित्र के थ्रू अध्ययन करेंगे, खासकर वो मैप बेस्ड होगा, क्योंकि आप देख रहे होंगे कि विगत कुछ वर्षों से इंडियन geography से जो UPSC के द्वारा प्रश्न उठाया जा रहा है वो मैपिंग बेस्ड क्वेश्चन ज़्यादा है, ना कि किसी टॉपिक से। टॉपिक से भी है बट मैपिंग क्वेश्चन की ओर फोकस ज़्यादा है, तो हम वो भी कवर करेंगे। तो इसलिए हमने आज से एक नई सीरीज की शुरुआत की है। तो आज के सेशन में हम लोग मानचित्र से संबंधित जो कुछ बेसिक बातें होती हैं उसको इस सेशन में कवर करेंगे, बेसिक विषय वस्तु को, क्योंकि मानचित्र को समझने के लिए यह ज़रूरी है कि आप उससे संबंधित बेसिक विषय वस्तु की जानकारी रखें, क्योंकि आगे चलकर इस तरह के शब्द बार-बार प्रयोग में आएंगे, तो आपको उन शब्दों का अर्थ पता होना चाहिए ताकि आपको फिर आगे के लेक्चर में या सेशन में कोई कठिनाई ना हो। तो आज हम बेसिक चीज़ों पर चर्चा करेंगे और फिर अगला सेशन में हम क्या लेकर आएंगे वो भी आपको बता देंगे। तो अब ये जो दो सीरीज है ना, अल्टरनेट डे करके चलेगा। एक दिन आपका मैपिंग का सेक्शन होगा, एक दिन पी वाई क्यू एस का सेक्शन चलता रहेगा। तो टॉपिक में आज हम किन-किन पहलुओं पर चर्चा करेंगे, वहाँ जाने से पहले आप अगर नए हैं तो आप जो है सो मेरा टेलीग्राम चैनल EDUCATIONPLUS के नाम से है और यूट्यूब चैनल जो है उसको आप सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने मित्रों तक शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा कि आपको किस तरीके से क्लास लग रहे हैं। तो ये यूट्यूब चैनल है, इसको ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और क्लास का लिंक पीडीएफ सब प्राप्त करने के लिए आप ये टेलीग्राम चैनल भी ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए। तो आइए आज हम इस सेशन में किन किन चीज़ों पर फोकस करेंगे उसको जान लेते हैं। तो सबसे पहले मानचित्र कार्य जब हम लोग करते हैं तो मानचित्र कार्य को हम समझें कैसे, मानचित्र कार्य के कितने एस्पेक्ट होते हैं और उसका लाभ और महत्व क्या है, ये जान लेना बहुत ज़रूरी है। तो जब हम मानचित्र को समझने का प्रयास करते हैं तो इसके दो सेक्शन बनते हैं। एक जो मानचित्र का परंपरागत सेक्शन होता है वो होता है, और दूसरा जो समसामयिकी पर आधारित सेक्शन होता है। जब हम मानचित्र के परंपरागत सेक्शन की बात करते हैं तो हम इसमें विश्व के विभिन्न महाद्वीप और महासागरों में जो अवस्थित कुछ द्वीप हैं या जो कुछ प्रमुख लोकेशन हैं उनके बारे में हम जानकारी प्राप्त करने का प्रयास करते हैं। तो इसके अंतर्गत हम पर्वत, पठार, मैदान, नदी, झील, जल संधि, बंदरगाह, तटीय शहर, उत्पादन केंद्र, उद्योग, इन सब के बारे में हम जानकारी प्राप्त करते हैं। तो ये एक जो है मानचित्र का ट्रेडिशनल एरिया है, परंपरागत सेक्शन है और हम इसे विभिन्न महाद्वीपों का जब अध्ययन करना शुरू करेंगे तो विभिन्न महाद्वीपों के अंतर्गत इस सेक्शन पर हम लोग फोकस करेंगे। यानी कि हर एक महाद्वीप में, जैसे आप नॉर्थ अमेरिका पढ़ने जा रहे हैं तो वहाँ के पर्वत कौन-कौन से एग्जाम के लिए ज़रूरी है, पठार कौन ज़रूरी है, मैदान कौन, झील, नदी, इस तरीके के पॉइंट को हमें समझना है और उसके बारे में कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करके रखना है। तो पहला ये परंपरागत सेक्शन होता है। आप खुद से भी कर सकते हैं अगर आप इसको करना चाहेंगे तो, और हम आपका उसमें साथ देंगे, मार्गदर्शन करते रहेंगे। और दूसरा जो मानचित्र का सेक्शन होता है वो समसामयिकी होता है। यानी कि समसामयिक कहने करते हैं कि विश्व के अगर कोई चर्चित स्थल है, कोई द्वीप है, कोई कैसा भी क्षेत्र है, अगर वो चर्चित स्थल है तो उसके बारे में स्टेट pcs में भी और UPSC में भी प्रश्न पूछे जाते हैं। और खासकर ऐसे स्थल जिनका कुछ सामरिक महत्व हो, आर्थिक महत्व हो, पर्यावरणीय महत्व हो, वैज्ञानिक और सांस्कृतिक महत्व का हो, तो ऐसे स्थलों के बारे में पूछा जाए। जैसे कि यूनेस्को के द्वारा किसी स्थल को वर्ल्ड हेरिटेज साइट घोषित किया गया, या फिर वो भूवैज्ञानिक महत्व का स्थल है, इकोलॉजिकल इम्पोर्टेंस का है, कोई इकोनॉमिकली एरिया है, स्ट्रेटजिक पॉइंट का एरिया है, तो वहाँ से लोकेशन बेस्ड मानचित्र जो करंट बेस्ड होते हैं वो भी पूछे जाते हैं। तो ये मानचित्र के जो होते हैं परंपरागत और एक समसामयिक पार्ट होते हैं। अब सबसे पहला प्रश्न ये उत्पन्न होता है कि आखिर मानचित्र का अध्ययन आवश्यक क्यों है, है ना, ये हमारे लिए क्यों ज़रूरी है। इसके उत्तर को दो तरीके से समझा जा सकता है। एक तो इसका सीधा सा सीधा उत्तर हो जाता है कि यह आपके एग्ज़ाम के लिए ज़रूरी है और अगर आपको सिविल सर्विसेज पास करना है या स्टेट pcs का एग्ज़ाम क्वालिफाई करना है तो भारत और विश्व के मानचित्र को आपको देखना है, समझना है, एक जो है मुख्य बात। लेकिन दूसरा एक ये होता है कि एक नागरिक होने के नाते या एक एजुकेटेड पर्सन होने के नाते भारत और भारत के बाहर दुनिया में कहाँ क्या घटित हो रही है, कहाँ क्या घटित हो रही है, इसकी जानकारी रखना भी ज़रूरी होता है, ताकि हमारे चारों तरफ या हमारे देश में कहाँ पर किस प्रकार की घटनाएँ घटित हो रही है, क्योंकि जब कहीं पर कोई घटना होती है तो हम उन घटनाओं से अप्रभावित नहीं रह सकते। दूर की घटनाएँ भी आजकल लोगों को प्रभावित करती है, क्योंकि विश्व एक ग्लोबल विलेज बनते जा रहा है और नज़दीक की घटना तो आपको प्रभावित करती ही है। इसलिए यह दोनों ही दृष्टिकोण से ज़रूरी है, एक तो आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से और दूसरा एक अपने चारों तरफ विश्व में, भारत में क्या घटनाएँ घटित रही, उस घटनाओं का हमारे दैनिक जीवन पर, हमारे भविष्य पर, वर्तमान पर, हमारे सोसाइटी पर, हमारे समाज पर क्या इसका प्रभाव पड़ रहा है और पड़ सकता है, यह जानना भी ज़रूरी है। तो ये आप मान लीजिए कि कोई ऐसी घटना है जो विश्व में भारत के बाहर भी घटित हो रही है, प्रत्यक्ष रूप से ही नहीं, हम अप्रत्यक्ष रूप से किसी न किसी रूप में उन घटनाओं से जरूर प्रभावित होते हैं। इसलिए यह बहुत ही महत्वपूर्ण सेक्शन है। जब हम एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करते हैं मानचित्र के सेक्शन की, तो डायरेक्ट ये तीन जगह हमारे लिए महत्वपूर्ण है। प्रारंभिक परीक्षा में UPSC में जीएस फर्स्ट पेपर में आप देखते होंगे कि तीन चार क्वेश्चन map बेस्ड रहते हैं, कुछ वर्ल्ड geography से भी और कुछ इंडियन geography से भी। मुख्य परीक्षा में अब इसका लाभ कहाँ पर है, तो एक तो मुख्य परीक्षा में देखो आपको एक तो अगर लोकेशन और मानचित्र पता, पता है तो आप आंसर राइटिंग में इसका लाभ ले सकते हैं। कैसे लिख सकते हैं, मान लीजिए आप किसी क्षेत्र के बारे में लिख रहे हैं तो आप छोटे से मानचित्र उस क्षेत्र का बना सकते हैं। अगर आपको पता है कि यहाँ पर इस तरीके का मैपिंग है तो आंसर राइटिंग में इसका बेहतर लाभ लिया जा सकता है। दूसरा इसका बेनिफिट ये है कि सामान्य अध्ययन के अन्य पेपर पर समझ अगर आप विकसित करना चाहते हैं तो सामान्य अध्ययन के अन्य पेपर पर भी समझ विकसित करने में हमारा ये बहुत ही मददगार होता है। खासकर आईआर है, हिस्ट्री है। हिस्ट्री की घटना को आप एक घटना की तरह पढ़ लेते हैं, लेकिन जब आप उसे मैप के थ्रू समझकर, geography के थ्रू समझकर उसको समझने का प्रयास करेंगे तो फिर वो लंबे समय तक आपको याद। जैसे एक छोटा सा उदाहरण देते हैं, आप बाल्कन प्रायद्वीप के बारे में पढ़ते होंगे फर्स्ट वर्ल्ड वार में कि बाल्कन क्षेत्र में समस्या थी। अब वो इतिहास की किताबों में केवल बाल्कन लिख के निकला हुआ रहता है, लेकिन बाल्कन क्षेत्र कहाँ पर है, कौन देश आते हैं, कहाँ पर है, तो ये भूगोल से जब आप लिंक करके उसको पढ़ेंगे तो फिर वो लंबे समय तक आपको याद रहेगा। तो सामान्य अध्ययन पेपर में इसका बहुत ही मेंस में आप यूज ले सकते हैं। किसमें? हिस्ट्री में ले सकते हैं, आईआर में ले सकते हैं, और जो आंतरिक सुरक्षा होती है वहाँ हो सकता है, डिजास्टर मैनेजमेंट में हो सकता है। लगभग सभी पेपरों में आप मुख्य परीक्षा में मैपिंग का उपयोग कर सकते हैं और मैपिंग के माध्यम से अपने आंसर की क्वालिटी और सारगर्भिता बढ़ा सकते हैं। और तीसरा, इसका इंटरव्यू में भी योगदान है। कई बार होते हैं कि जो इंटरव्यू वाले होते हैं, कोई विश्व की घटनाएँ चर्चित है तो कुछ उस तरीके के प्रश्न आपसे पूछ सकते हैं। तो कुल मिला के ये है कि प्रारंभिक परीक्षा, मुख्य परीक्षा और साक्षात्कार में जो भूगोल का मानचित्र सेक्शन है ये हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, है ना। तो ये हमें ध्यान रखना। अब आपको ये करना कैसे है, जैसे हम क्लास कराएंगे तो उसको आप कैसे करेंगे वो पर हम आपको बताते हैं। आप क्या कीजिएगा कि ब्लैंक आउटलाइन मैप ले लीजिएगा, है ना। जैसे कि मान लीजिए कि जब हम continental mapping में जाएंगे, आप आउटलाइन मैप ले लेंगे, ऑस्ट्रेलिया का, यूरोप का, अफ्रीका का, एशिया का, सभी का आठ दस करके आप आउटलाइन मैप ले लीजिएगा। और जब हम कॉन्टिनेंट के थ्रू जाएंगे, जैसे सपोज that मान लीजिए ऑस्ट्रेलिया पर रहेंगे, तो ऑस्ट्रेलिया का मैप आप बगल में रखते रहिएगा और जहां हम लोकेट करेंगे कि यहाँ पर ये पर्वत है, यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया में ये पठार है, यहाँ पर ये चीज़ें हैं, आप उस ब्लैंक जो आउटलाइन मैप आपका होगा हार्ड कॉपी, उस पर भी आप लोकेट करते जाइएगा और जो इन्फॉर्मेशन लिखेंगे वो भी आप उसके बगल में लिखते जाइएगा। इससे क्या होगा कि साथ-साथ आपका नोट बनता जाएगा और फिर क्या होगा कि आप उसका मेंस में, इंटरव्यू में हर एक जगह यूटिलाइज करेंगे। तो ये आपको करना है। तो एक तो ये हो गया कि मानचित्र क्यों ज़रूरी है, हमारे लिए कहाँ मायने रखता है और इसके कितने पार्ट होते हैं। अब दूसरा जो सेगमेंट है, देखो, एक तो आप यदि सिलेबस UPSC को बहुत अच्छे से आपने अध्ययन किया होगा तो सिलेबस में, मेंस वाले सिलेबस में दो टॉपिक लिखा हुआ है। एक लिखा हुआ है विश्व के उद्योगों का स्थानीयकरण। क्या पूछा हुआ है? विश्व में उद्योगों का स्थानीयकरण।
और उसमें दिया हुआ है प्राथमिक उद्योग, द्वितीयक उद्योग और तृतीयक उद्योग। तो देखो, जब विश्व के उद्योगों का स्थानीयकरण मुख्य परीक्षा के सिलेबस में है और मैपिंग के थ्रू अगर हम उत्पादन केंद्र, उद्योग केंद्र सबको पढ़ेंगे तो ये सेक्शन भी हमारा डायरेक्ट मेंस वाला कवर होगा। और साथ ही साथ इसमें दूसरा जो मेंस में सेक्शन है वो दिया हुआ है कि विश्व में संसाधनों का वितरण, प्राकृतिक संसाधनों का वितरण। तो निसंदेह जब हम आपको महाद्वीपीय भूगोल पढ़ाएंगे तो उसमें हम हर एक महाद्वीप में कहाँ पर कौन से संसाधन पाए जाते हैं उसको हम बिल्कुल कॉन्सेप्चुअली आपको बताएंगे। तो ये दो मेंस का टॉपिक तो आपका डायरेक्टली कवर हो जा रहा है और ये दो ऐसे टॉपिक हैं जो विश्व के अभी राजनीति को बड़े तौर पर प्रभावित कर रहे हैं, क्योंकि हर एक देश की राजनीतिक विचारधारा या इंटरेस्ट इकोनॉमिक गतिविधियों से जुड़ी होती है। तो उद्योग और संसाधन इस दृष्टिकोण से बड़े मायने रखते हैं। तो इसलिए ये आप समझिए कि अगर ये दो टॉपिक करते हैं यानी मानचित्र करते हैं तो डायरेक्ट ये दो टॉपिक कवर करेंगे। मैपिंग का उपयोग आप अन्य जगहों पर मैप बनाने में चीज़ों की क्लियरिटी के लिए करेंगे। साथ ही साथ आप इसका बेनिफिट हिस्ट्री में, आईआर में, इंटरनल सिक्योरिटी में, डिजास्टर मैनेजमेंट में हर एक जगह उठाएंगे। तो डायरेक्ट सिलेबस भी है पीटी का और मेंस का, और अन्य सेगमेंट में भी आप इसका बेनिफिट लेंगे। अब है कि मैपिंग में किन चीज़ों का ध्यान रखना जरूरी होता है और मैपिंग करने के नियम क्या है। तो आइए सबसे पहले हम आपको ये बताते हैं। तो सबसे पहला है कि मैपिंग को समझने का तरीका क्या होना चाहिए। तो जब भी हम क्लास लेंगे ना, आपको अपने बगल में एक नोट्स के लिए कॉपी रखना है, नोट्स के लिए, और दूसरा अपने बगल में आपको आपको एक एटलस भी रखना है ना। ये दो रहेंगे, कॉपी पेन रखिएगा और जैसे जैसे क्लास बढ़ेगी वैसे वैसे। अब है कि चीज़ों को समझना कैसे, तो मैपिंग करने के लिए, समझने के लिए एकाग्रता बहुत ज़रूरी है, वो बहुत ज़रूरी है, कंसंट्रेशन होना चाहिए, ऑब्जर्वेशन की क्षमता होनी चाहिए, अवलोकन और फिर धारण। ये आपको एक बेसिक, हालांकि हर एक चीज़ों को समझने के लिए इन चीज़ों की ज़रूरत होती है, लेकिन नॉर्मली मैपिंग के लिए क्या है ना कि वो एक एकाग्रता की चीज़ों को खोजना है, विजुअलाइजेशन होना चाहिए, मैप दिमाग में उसका मेंटल इमेजिनेशन बनना चाहिए और फिर आप उसको ग्राह्य करें। तो ये इसके समझने का तरीका है, इसको ध्यान रखेंगे। नियम क्या है, रटना नहीं है, मैपिंग रटा नहीं जा सकता, ये ध्यान रखेंगे। तो सबसे पहले आप जब किसी भी महाद्वीप में जाएं और इसके करने के जो तरीके होते हैं कि आपको कौन से लोकेशन करने हैं, प्रथम चरण में आप उसका एक लिस्ट बनाइए, है ना, जैसे कि हमने लिखा है कि लोकेशन का लिस्ट बनाना। फिर क्या है कि सेकेंड स्टेप में एटलस में उसको ढूंढ कर क्या कीजिए, मार्क कीजिए। तीसरे चरण में जब आपने एटलस पर ढूंढ कर मार्क कर लिया तो आप अपने आउटलाइन मैप में उसको मार्क कीजिए, जो हमने आपको बताया कि हार्ड पेज में रखना है। और चौथे चरण में उससे संबंधित सूचना जुटाइए। क्या सूचना, तो कहाँ है, क्या है, और क्यों है, कहाँ, क्या, क्यों, कैसे, इस तरीके से आपको ध्यान में रखना है। कहाँ यानी महाद्वीप में, महाद्वीप के अंतर्गत किस देश में और किस देश के अंतर्गत वो किस राज्य में है ये। और फिर सूचनाएँ क्या होनी चाहिए कि वैसे क्षेत्रों का ये जो भी लोकेशन उसका भौगोलिक, राजनीतिक, सामरिक, सामाजिक, आर्थिक, सांस्कृतिक और पर्यावरणीय महत्व क्या है, उनके बारे में संक्षिप्त पॉइंट आपको लिखना है। तो ये मैपिंग के तरीके हैं। जैसे इसका अर्थ ये हुआ कि अगर हम एक छोटा सा उदाहरण दें आपको कि अगर आपको नॉर्थ अमेरिका महाद्वीप का मैपिंग करना है तो नॉर्थ अमेरिका महाद्वीप में हमारे लिए मेन माउंटेन क्या है, इसका एक लिस्ट बन जाएगा पहले चरण में। जब ये लिस्ट एक बन जाएगा, इसके दूसरे चरण में हम इसको क्या करेंगे, एटलस में ढूंढकर इस माउंटेन को क्या करेंगे, मार्क करेंगे। अब तीसरे चरण में क्या हो जाएगा कि मार्क करने के बाद उसको आउटलाइन मैप पर हम क्या करेंगे, मार्क कर लेंगे, जो हार्ड कॉपी हमारे पास होगा। और मार्क कर लेने के बाद इसके संदर्भ में हम क्या करेंगे, इंफॉर्मेशन जुटा लेंगे। पर्वत हो जाएगा, फिर पठार के बारे में इसी तरीके से, फिर नदी के बारे में, फिर झील के बारे में, तो एक एक सेगमेंट उठाएंगे और इस तरीके से आपके पास होना चाहिए। तो रटना नहीं, स्टेप बाय स्टेप होना चाहिए। और एक दो दिन की ये चीज़ें नहीं है, आपको इस पर कम से कम पंद्रह बीस दिन का एक घंटे का समय देना होगा। और अगर एक पंद्रह बीस दिन आपने एक घंटे कर का समय दे दिया मेरे साथ, तो निसंदेह आप पीटी और मेंस में बहुत अच्छी स्थिति में रहेंगे, geography के साथ साथ अन्य पेपर में भी। तो ये आपको ध्यान में रखना है कि हम इसी तरीके से चलेंगे और हमेशा जब भी सूचना होगा तो मन में कहाँ, क्यों, कैसे लाना है, तो आप उसका उत्तर ढूंढना शुरू करेंगे। तो ये मैपिंग के नियम हैं। अब क्या है कि कुछ व्यावहारिक शब्दों का जिसका मैपिंग के दौरान जिक्र होगा, उल्लेख होगा, तो उसको हम समझ लेते हैं। तो सबसे पहले कुछ बेसिक समझ जो है वो हमने ले लिया है। जैसे महासागर हम लोग कहते हैं ना कि महासागर, तो हम कहेंगे किसी इसको हमने संक्षिप्त कर दिया है, यानी कि एक सिंप्लिसिटी कर दिया है, टेक्निकलिटी में उतना नहीं जाना है। तो जलमंडल का जो सबसे बड़ा भाग होता है, जिसकी सीमा किसके द्वारा निर्धारित होती है, महाद्वीप के द्वारा, हम उसे महासागर कहते हैं। संसार में जो है सो मूल रूप से चार बड़े महासागर, लेकिन जो ज्योग्राफर है पांच मानते हैं कभी-कभी, तो वो आपको ध्यान में रखना है। फिर सागर किसको कहेंगे, तो आकार में जो महासागर से छोटा सीमांत उसका होता है उसको हम सागर कहते हैं। जैसे आप देखो हिंद महासागर है, और हिंद महासागर का सीमांत सागर क्या हो जाएगा, अरब सागर है, तो उसको हम क्या कहते हैं, उसका मार्जिनल सी कहेंगे या सीमांत सागर। ये एक छोटा सा उदाहरण है, कई सारे इसके सीमांत सागर होंगे। फिर खारी बे बाइट है, तो खारी बे बाइट जो होता है बेसिकली जलमंडल का वह भाग होता है जो तीन तरफ से क्या हो, लैंड से घिरा हो और एक तरफ से सागर या महासागर से संबंधित हो, तो उसको खारी बे बाइट। हालांकि इसमें कुछ टेक्निकली अंतर होता है जो हम आपको आगे बता देंगे।
तो उसको गल्फ कहेंगे, बे कहते हैं, बाइट कहते हैं। जैसे आप इसको भारत के उदाहरण से समझिए तो जैसे भारत में जब आप जाते हैं इस तरीके का मानचित्र बनाते हैं ना, तो ये जो एरिया है इसको हम क्या कहते हैं, कच्छ की खाड़ी कहते हैं। कच्छ की खाड़ी है ये, है ना, क्या है ये, कच्छ की खाड़ी। और फिर ये जो एरिया है इसको हम क्या कहते हैं, खंभात की खाड़ी कहते हैं, खंभात की खाड़ी कहते हैं, गल्फ ऑफ खंभात कहते हैं। तो निस्संदेह यहाँ पर आप देखिए कि तीन तरफ से ये यहाँ से यहाँ तक पूरा क्या है, लैंड से घिरा हुआ, और एक तरफ से इसका सागर है, बहुत नैरो भाग है, तो इसको हम कहते हैं गल्फ। इसी को यहाँ पर भी देखिए कि ये भी तीन तरफ से घिरा हुआ और अरब सागर का ही मार्जिनल पार्ट है, तो इसको हम क्या कहते हैं, खंभात की खाड़ी। तो एक होता है जैसे आप पढ़ते होंगे क्रिक के बारे में, है ना, क्रिक पढ़ते होंगे। क्रिक के बाद आप क्या पढ़ते हैं, बे पढ़ते हैं। बे के बाद क्या पढ़ते हैं आप, बाइट पढ़ते हैं, है ना। तो क्रिक जो होता है जलमंडल का बहुत ही नैरो पार्ट होता है जो स्थल में प्रवेश कर जाता है, इसको हम क्रिक कहते हैं, है ना। जैसे आप गुजरात के पास यहीं पर आप पढ़ते हैं सर क्रिक है, कोरी क्रिक है, गोदिया क्रिक है, तो वो क्रिक है। क्रिक से थोड़ा सा जो वाइड होता है, यानी कि ये नैरो तो होगा स्थल से कुछ इस तरीके से जब पार्ट हो तो इसको हम बे कहते हैं। और बे से भी जिसका मुहाना अधिक खुल जाए तो उसको आप क्या कहते हैं, बाइट कहते हैं। तो ये एक क्रोनोलॉजी में है, ये आप ध्यान रखेंगे, यानी कि क्रिक है, बे है, बाइट है। जैसे आप जब आगे जाएंगे तो ग्रेट ऑस्ट्रेलियन बाइट की चर्चा होगी और ग्रेट ऑस्ट्रेलियन बाइट का लगभग इसी तरीके से डायग्राम आपको मिलेगा। तो ये आपको ध्यान में रखना है। फिर है चौथा जल संधि, जलडमरू मध्य, चैनल पासेज। ये समानार्थी शब्द होते हैं ना, और लगभग समान अर्थ निकलते हैं, चाहे जल संधि हो, जलडमरू मध्य हो, चैनल हो और पासेज हो। तो जो जल का संकरा नैरो पार्ट होता है जो दो बड़े जलीय खंड को जोड़ता है और दो भूखंडों को अलग करता है, हम उसे क्या कहते हैं, जल संधि कहेंगे, जलडमरू मध्य कहेंगे, चैनल कहेंगे या पास कहेंगे। जैसे यहाँ पर आप देख रहे हैं ये पाक स्ट्रेट है ना, यहाँ पर लिखा हुआ है। तो पाक स्ट्रेट किसको जोड़ता है और किसको अलग करता है ये आपको पता होगा कि पाक स्ट्रेट जो है ये बंगाल की खाड़ी है और यहाँ पर मन्नार की खाड़ी है, या पाक की खाड़ी कहेंगे। तो पाक स्ट्रेट जो है गल्फ ऑफ पाक, पाक की खाड़ी, और दूसरा बंगाल की खाड़ी को जोड़ता है और भारत और श्रीलंका को ये क्या करता है, अलग करेगा। इसी तरीके से आप एट डिग्री चैनल पढ़ते होंगे तो यहाँ पर हमारा क्या है, लक्षद्वीप है, और यहाँ से अगर आप एट डिग्री चैनल निकाल देंगे तो लक्षद्वीप और मालदीव को जो सेपरेट करने वाला है वो एट डिग्री चैनल है। इसी तरीके से टेन डिग्री चैनल है, आप यहाँ पर देखो लिखा हुआ है ना टेन डिग्री चैनल, ये किसके बीच है, तो लिटिल अंडमान और कार निकोबार के बीच का जो जलीय क्षेत्र है एक चैनल, उसको हम क्या कहते हैं, टेन डिग्री चैनल के नाम से जानते हैं। यहाँ पर इलेवन डिग्री नॉर्थ चैनल भी लिखा हुआ है।
तो चैनल है। तो इसी तरीके से ये तो हमने सबने भारत से उदाहरण दे दिया। जैसे इसी तरीके से पास का भी आप उदाहरण ले सकते हैं, जैसे कोको पास है, नाम सुना होगा इसका आप, कोको पास है। तो कोको पास जो है ये कहाँ पर है? तो कोको पास आप देखेंगे आगे कि ये अंडमान सागर, अंडमान सागर, अंडमान सी को बंगाल की खाड़ी से जोड़ता है ना, और एक तरीके से या आप मर्तबान की खाड़ी भी कर सकते हो, तो या आप सिंपल कह सकते हो, क्योंकि ये जो है ना यहाँ पर होगा, ये यहाँ पर होगा ना, यहाँ पर कोको पास होगा। तो कोको पास ये अंडमान सागर है, ये बंगाल खाड़ी, इन दोनों को जोड़ेगा। और उत्तरी अंडमान में भारत का एक द्वीप है जिसको कहते हैं लैंडफॉल द्वीप, और म्यांमार का यहाँ पर है कोको द्वीप। तो को म्यांमार के कोको द्वीप और उत्तरी अंडमान में भारत के लैंडफॉल द्वीप को अलग करता है और बंगाल की खाड़ी और अंडमान सागर को एक तरीके से जोड़ता है, या मर्तबान की खाड़ी भी इसी तरह सटा हुआ है, इसका जोड़ता है। आप ये भी कह सकते हैं बंगाल चैनल, बंगाल की खाड़ी का एक जलीय चैनल है। तो यहीं पर कोको पासेज है। तो चारों का अर्थ आपको बता दिया, जल संधि या जल डमरू मध्य का, चैनल का और पासेज का। इसी तरीके से विश्व स्तर पर भी आपको डेरियन पास मिलेगा कैरेबियन क्षेत्र में, युकाटन चैनल मिलेगा कैरेबियन के पास। तो जैसे जैसे आगे क्लास बढ़ते जाएगी इसकी चर्चा होती जाएगी। तो महासागर, सागर, खाड़ी, बे, बाइट, ये सब क्या है ये हमने जान लिया। क्योंकि आगे जब क्लास बढ़ेगा ना तो हम केवल आपको ये बताएंगे कि ये ये बाइट है, तो उस समय आपको आसान होगा कि बाइट क्या है, बे क्या है, तो ये ध्यान में रखेंगे। जल संधि, जल डमरू मध्य, चैनल पासेज की चर्चा होगी तो आपको अर्थ पता रहेगा, तो आप इसको बहुत ही ईजिली ग्रह कर लेंगे। नेक्स्ट है कि कुछ और बेसिक चीज़ें होती है, जैसे हम कॉन्टिनेंट किसको कहें, महाद्वीप किसको कहें। तो हमने भी इसको अभी सिंपल लिया है कि स्थल मंडल का सबसे बड़ा भाग जिसकी सीमा महासागर निर्धारित करती है उसको हम क्या कहते हैं, कॉन्टिनेंट कहते हैं। विश्व में कितने कॉन्टिनेंट हैं आप जानते ही होंगे। प्रायद्वीप, वह भूखंड जो तीन तरफ से जल से एवं एक तरफ से स्थल से घिरा हो उसको हम क्या कहते हैं, प्रायद्वीप। जैसे ये जो एरिया है ना इसको आप क्या कहते हैं, अरब पेनिनसुला कहते हैं या अरब प्रायद्वीप कहते हैं। तो अरब प्रायद्वीप तीन तरफ से जल से घिरा हुआ है ना, यहाँ पर देखो ये जो अरब प्रायद्वीप के भाग हैं ये जो है सो फारस की खाड़ी है, इसको हम क्या कहते हैं, फारस की खाड़ी, गल्फ ऑफ फारस कहते हैं या पर्शियन गल्फ कहेंगे। ये जो यहाँ पर है ना ये जो है इसको हम कहते हैं लाल सागर कहते हैं। क्या कहते हैं इसको, ये लाल सागर है। और ये ऑब्वियसली क्या हो जाएगा, अरब सागर है ना, अरब सागर। तो जो अरेबियन प्रायद्वीप है, विश्व का एक बहुत बड़ा प्रायद्वीप जो तीन तरफ से जल से घिरा हुआ है और एक तरफ से क्या है, लैंड से इधर से लगा हुआ। जल से कौन कौन क्षेत्र से घिरा हुआ है? पर्शियन गल्फ से, अरब सागर से और लाल सागर से। भारत में भी एक तो हम लोग प्रायद्वीपीय भारत ही जिक्र करते हैं क्योंकि वो तीन तरफ से हिंद महासागर से घिरा हुआ है और एक तरफ से जुड़ा हुआ है। तो ये क्या है? पेनिनसुलर इंडिया है, जिसके तीन तरफ यहाँ पर सागर और एक तरफ लैंड से जुड़ा हुआ है। इसको हम क्या कहते हैं? कच्छ प्रायद्वीप कहते हैं। तो कच्छ प्रायद्वीप भी जो है ना तीन तरफ से सागर से घिरा है और एक तरफ से लैंड से जुड़ा है। इसको हम क्या कहते हैं? काठियावाड़ प्रायद्वीप कहते हैं, काठियावाड़ पेनिनसुला कहते हैं। तो ये कच्छ की खाड़ी, खंभात की खाड़ी, यहाँ पर कौन सा है? कच्छ की खाड़ी, यहाँ पर खंभात की खाड़ी और ये एरिया अरब सागर। तो कच्छ की प्रायद्वीप हमारे यहाँ है, काठियावाड़ प्रायद्वीप और एक ऑल ओवर प्रायद्वीपीय भारत। तो इसका अर्थ हमें ध्यान में रखना है। फिर द्वीप सामान्यतः जलीय क्षेत्र के मध्य जो अवस्थित भूखंड होते हैं उसको हम क्या कहते हैं? द्वीप कहते हैं। हालांकि कुछ द्वीप ऐसे भी होते हैं जो महाद्वीपों के अंदर जो झील होते हैं, कुछ इस तरीके से नदी होते हैं, वहाँ भी द्वीप पाए जाते हैं, बट वो जलीय क्षेत्र के अंदर पाए जाते हैं, तो उसको हम क्या कहेंगे? द्वीप कहते हैं। जिस तरीके से जल संधि उसी तरीके से स्थल संधि। तो स्थल संधि क्या है? जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं ना, एक लोकेशन हमने ले लिया है समझने के लिए। तो स्थल संधि स्थल का वह नैरो पार्ट होता है जो दो बड़े जलीय क्षेत्र को अलग करता है और दो बड़े स्थलीय क्षेत्र को जोड़ता है। तो ये जो स्थल संधि है ना, यहाँ पहले एक स्थल संधि होती थी जिसको हम क्या कहते हैं? पनामा स्थल संधि यहाँ पर हुआ करता था। हम हुआ करता शब्द यूज कर रहे हैं, इसका कुछ अर्थ है। तो पनामा स्थल संधि हुआ करती थी और जब यहाँ पर पनामा स्थल संधि हुआ करती थी तो उस स्थल संधि से दक्षिण अमेरिका और उत्तर अमेरिका आपस में जुड़े थे और इधर कौन सा हो जाएगा? प्रशांत महासागर, इधर कौन सा हो जाएगा? अटलांटिक महासागर। इन दोनों को यह स्थल संधि अलग करता था। लेकिन अब इस जगह पर जहां पर पनामा स्थल संधि था वहां पर अब क्या बन चुका है? पनामा नहर बन चुका है। ये आप ध्यान में रखेंगे, पनामा नहर। तो जब आपको नॉर्थ या साउथ अमेरिका का मानचित्र कराएंगे तो उसमें पनामा नहर की पूरी हिस्ट्री आपको बताएंगे। तो स्थल संधि का आपको अर्थ पता चल गया कि यह स्थल का एक नैरो पार्ट होता है जो दो बड़े भूखंड को जोड़ता है और दो बड़े जलीय क्षेत्र को क्या करता है? सेपरेट करता है। तो उसको हम स्थल संधि अस्थमस के नाम से जानते हैं। जैसे मिस्र का जो ये एरिया है ना, अगर आप इस मैप को थोड़ा भी देखेंगे तो ये मिस्र का एरिया है और ये मिस्र का जो क्षेत्र है ये मिस्र का सिनाई प्रायद्वीप है, सिनाई प्रायद्वीप है।
और ये जो सिनाई प्रायद्वीप है ये भी एक तरीके से स्थल संधि ही है जो एक नैरो पार्ट से अफ्रीका को एशिया से जोड़ता है और यहाँ पर भूमध्य सागर है, लाल सागर इसको अलग करता है। लेकिन इसी क्षेत्र में यहाँ पर कुछ स्थलों को ब्रेक करके एक नहर निर्माण किया गया जिसको हम क्या कहते हैं, स्वेज नहर के नाम से जानते हैं। तो मिस्र का जो सिनाई प्रायद्वीप है वहाँ पहले जो नहर नहीं था उससे पहले सिनाई प्रायद्वीप से अरब प्रायद्वीप और अफ्रीका महाद्वीप आपस में जुड़ते थे। तो ये आपको बेसिक चीज़ें ध्यान में रखनी है। और जो कुछ जब आप पर्वत पढ़ने जाएंगे, पठार पढ़ने जाएंगे तो कुछ लोकेशन की चर्चा होगी, तो इसलिए हमने बता दिया है यहाँ पे, तो थोड़ा इसको ध्यान, जैसे पर्वत और पठार है तो उत्पत्ति के आधार पर जो पर्वत होते हैं ना पांच प्रकार के, तो ये शब्द सब आगे आएगा, जब कोई पर्वत आएगा तो उसका टाइप्स हम आपको बताएंगे कि ये विवर्तनिक पर्वत है, ये ब्लॉक पर्वत है, तो आपको समझ लेना चाहिए। तो उत्पत्ति के आधार पर पर्वत पांच प्रकार के होते हैं। एक होते हैं टेक्टोनिक माउंटेन, ये ऐसे पर्वत होते हैं जो वलित पर्वत और बेसिकली प्लेट के अभिसरण से निर्मित होने वाले जो पर्वत होते हैं उसको हम क्या कहते हैं, टेक्टोनिक या विवर्तनिक पर्वत कहते हैं। जैसे हिमालय है, रॉकी है, एंडीज है, एटलस है, आल्प्स है, इसको हम इसके अंतर्गत रखते हैं। ब्लॉक पर्वत जो होता है ये एक प्रकार का भ्रंशोथ पर्वत भी होता है ना, भ्रंशोथ पर्वत होता है। और चूंकि भ्रंश लाइन यानी फॉल्ट लाइन के सहारे इस पर्वत की उत्पत्ति होती है, इसलिए हम इसको भ्रंशोथ पर्वत कहते हैं। तनाव मूलक बल का इस पर्वत के निर्माण में योगदान होता है। तो जैसे भारत में आप जाओगे तो सबसे बेस्ट ब्लॉक पर्वत का एग्जाम्पल जो है वो सतपुरा माउंटेन है। और विश्व स्तर पर जाएंगे तो जर्मनी में ब्लैक फॉरेस्ट है, फ्रांस में वाजेस है, अमेरिका में सियरा नवेदा लेसन पिक है, ये सारे ब्लॉक माउंटेन के एग्जाम्पल हैं। इसी तरीके से हॉस्ट पर्वत भी एक प्रकार का भ्रंश क्रिया से ही बनता है, बट थोड़ा सा बेसिक डिफरेंसेज है, जब हम आगे जाएंगे तो आपको बता देंगे। अवशिष्ट पर्वत का अर्थ होता है कि जब बड़े पर्वत बाहरी बलों के द्वारा काट छाट कर समतल कर दिए जाए और एक उसका बहुत छोटा सा भाग बचा रह जाए तो उसको अवशिष्ट पर्वत या रेलिक्ट माउंटेन कहते हैं। जैसे भारत में अब जो उदाहरण हो जाएगा जो अरावली है, ये एक अवशिष्ट पर्वत है। हालांकि जब अरावली की उत्पत्ति हुई थी तो ये ब्लॉक पर्वत था, बट प्रेजेंट टाइम में ये एक रेलिक्ट माउंटेन है। और जो रूस में यूराल पर्वत है यह भी एक रेलिक्ट माउंटेन का उदाहरण माना जाता है। और संचयित या ज्वालामुखी पर्वत होता है कि जब ज्वालामुखी उद्गार हो और ज्वालामुखी उद्गार से निकला हुआ पदार्थ जिसमें मैग्मा शामिल है, राख शामिल है, धूलकण शामिल है, कई सारे पदार्थ शामिल होते हैं। तो ये सारे पदार्थ जब धरातल पर आए और धीरे धीरे ठंडा होकर ठोस रूप धारण कर लें तो इनसे एक पर्वत की उत्पत्ति हो जाती है, जिसको आप क्या कहेंगे, ज्वालामुखी पर्वत, या फिर आप इनको क्या कहेंगे, संचयित पर्वत। हम इन्हें संचयित पर्वत इसलिए कहते हैं क्योंकि ये ज्वालामुखी पदार्थों के संचय से बनते हैं। तो ये उत्पत्ति के आधार पर है। हालांकि पर्वतों का क्लासिफिकेशन कई प्रकार से होता है, तो ये हमने बता दिया क्योंकि आगे चलकर इनका नाम होगा कि अमेरिका में ये जो पर्वत है टेक्टोनिक पर्वत है, ये ब्लॉक पर्वत है, तो आपको कंफ्यूजन नहीं होगा। और जो पठार होते हैं इनका भी वर्गीकरण कई प्रकार से होता है, बट लोकेशन के आधार पर जो पठार होते हैं वो मुख्यतः तीन प्रकार के, अंतर पर्वतीय, गिरिपद, तटीय और एक और अगर आप ले लें चौथा तो महाद्वीपीय पठार होता है। क्या होता है? महाद्वीपीय पठार होता है, कॉन्टिनेंटल प्लेट्यू होता है। तो अंतर पर्वतीय पठार हम ऐसे पठार को कहते हैं जो चारों तरफ पर्वतों से घिरे हों, उनको अंतर पर्वतीय पठार कहते हैं। जैसे मैक्सिको का पठार है, जो तिब्बत का पठार हो जाएगा, ये सब अंतर पर्वतीय पठार का उदाहरण है। गिरिपद पठार का अर्थ होता है कि ऐसा पठार जिसके एक तरफ क्या हो, पर्वत हो और दूसरी तरफ उसमें सागर या मैदान का एरिया हो, तो उसको आप गिरिपद पठार कहेंगे। गिरि मीन्स पर्वत होता है और पद मीन्स पर, तो ये पर्वत, ये पठार हो और यहाँ पर या तो सागर हो या फिर क्या हो, मैदान हो, तो ऐसे लोकेशन वाले पठार को हम गिरिपद पठार या पर्वतपादीय पठार कहते हैं। महाद्वीपीय पठार का अर्थ है कि ऐसा पठार जो चारों तरफ से मैदान से या सागरों से घिरे हो, हम उसे महाद्वीपीय पठार कहेंगे। जैसे ब्राजील का पठार है, अरब प्रायद्वीप का पठार है, प्रायद्वीपीय भारत भी एक प्रकार का महाद्वीपीय पठार का एग्जाम्पल माना जाता है, तो ये है। और तटीय पर्वत जो तट के पास हो, जैसे भारत में आप इसका अगर उदाहरण ले लो तो जो कोरोमंडल हाईलैंड का एरिया है ये एक तरीके से तटीय स्थिति में है, तो तटीय प्लेट्यू के रूप में आप इसे कह सकते हो। तो ये शब्द सब आगे आएगा कि ये अंतर पर्वतीय पठार है, ये गिरिपद पठार है, ये तटीय पठार है, ये महाद्वीपीय पठार है, तो आगे आपको कोई दिक्कत नहीं होगा, इसलिए हमने ये बेसिक चीज़ें इसमें डाल दी है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि मैपिंग का जो ये सेगमेंट है, कैसे हम चलेंगे, किस तरीके से चलेंगे, वो आप समझ गए हैं। आपके पास जब ये क्लास देखने के लिए, सुनने के लिए बैठे तो बेसिक चीज़ें आपके पास क्या होनी चाहिए वो है। तो नेक्स्ट टॉपिक जो हमारा मैपिंग का होगा वो अंटार्कटिका महाद्वीप होगा और दूसरा जीलैंडिया। जीलैंडिया के बारे में बहुत लोग जानते भी होंगे, बहुत लोग नहीं जानते होंगे। तो ये दोनों हम कवर करेंगे और इसको जब कवर करेंगे तो जब आप इस लेक्चर को सुनने के लिए बैठिएगा तो आपके पास क्या होना चाहिए, एक एटलस होना चाहिए, बगल में रखे रहिएगा एटलस। दूसरा आपके पास क्या होना चाहिए, आपको अपना नोट नोटबुक रखना है, नोटबुक है ना, जिसमें आप अपना लिखेंगे। तो ये दो चीज़ें होनी चाहिए। सब पैरेलल रूप से वीडियो चलता रहेगा और जिस महाद्वीप का वीडियो चलता रहेगा उस महाद्वीप का मैप भी आप बगल में एटलस पलट के रखे रहेंगे और जो हम इंफॉर्मेशन आपको लोकेशन के हिसाब से देंगे वो आप करते जाइएगा। और तीसरा एक चीज़ और आपके पास होना चाहिए, वो क्या होना चाहिए, महाद्वीपों का आउटलाइन मैप। तो अगर आप हमसे जुड़े रहना चाहते हैं और इस टॉपिक से बेनिफिट लेना चाहते हैं तो आज ही अगर आपके पास एटलस नहीं है तो एटलस ले लीजिए, अपना नोटबुक मैप का एक अलग से ले लीजिए, आउटलाइन मैप जाकर आज ही ले लीजिए अंटार्कटिका का और जीलैंडिया का, क्योंकि अगला जो सेशन होगा इसमें अंटार्कटिका और जीलैंडिया पर चर्चा होगी, तो आप अपना काम करते जाएंगे। तो चलिए आज इस लेक्चर को यहीं एंड करेंगे। तो अगर आपको अच्छा लगा और प्लान सही है तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। और चलिए, ये जो हमारा EDUCATIONPLUS यूट्यूब चैनल का नाम है, आप इसे ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आपको जब भी क्लास होगी तो उसका नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। और ये टेलीग्राम चैनल है, इसको भी ज्वाइन लीजिए कि अगर कोई क्लास छूट जाता है, लेटर काल में देखना होता है, तो यहाँ पर सभी लिंक उपलब्ध रहेंगे जिसको आप देख लेंगे। तो चलिए मिलते हैं अगले सेशन में आपसे, किसमें, तो अंटार्कटिका और जीलैंडिया में। तब तक के लिए सभी को thank you है, धन्यवाद है।